जायफल एक मसाला है जिसको इंग्लिश में nutmeg कहते हैं। जायफल को मिरिस्टिका फ्रेग्रेंस नामक पेड़ के बीज से इसे निकाला जाता है, जो स्वाद में मीठा और हल्का मसालेदार होता है। इसका उपयोग मुख्य रूप से मिठाइयों, करी और पेय पदार्थों में किया जाता है, जो व्यंजनों में एक अनोखा स्वाद और खुशबू जोड़ता है। रोजाना एक चुटकी जायफल गर्म दूध में मिलाकर रात को सोने से पहले पीना ज्यादा लाभकारी होता है। भारत में जायफल का उत्पादन सबसे ज्यादा केरल और कर्नाटक में होता है। जायफल में vitamin B six, folate, iron, calcium, magnesium, potassium, fibre, manganese, copper और थायमिन की अच्छी मात्रा होती है, जो हमारी अच्छी सेहत के लिए बहुत जरूरी है। तो आइए जानते हैं जायफल खाने के 10 फायदे। नंबर वन, जायफल में फाइबर होता है, जो पाचन तंत्र को सुचारू रूप से काम करने में मदद करता है, जिससे गैस, पेट दर्द, अपच और कब्ज जैसी समस्याओं से राहत मिलती है। नंबर टू, जायफल में प्राकृतिक सिडेटिव गुण होते हैं, जो अनिद्रा या नींद न आने की समस्या में मददगार साबित होते हैं। सोने से पहले एक गिलास गर्म दूध में थोड़ी सी जायफल पाउडर डालकर पीने से अच्छी नींद आती है। नंबर थ्री, जायफल में मिरिस्टिसिन और एलिमिसिन जैसे तत्व होते हैं, जो मस्तिष्क कोशिकाओं को उत्तेजित करके मानसिक तनाव को कम करने में सहायक होते हैं। यह डिप्रेशन और चिंता जैसे मानसिक विकारों को कम करने में मदद करते हैं। इसके अलावा इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट गुण दिमाग को तेज बनाते हैं और स्मरण शक्ति को बेहतर बनाते हैं। नंबर फोर, जायफल में एंटीबैक्टीरियल और एंटीफंगल गुण होते हैं, जो शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाते हैं। यह शरीर में हानिकारक बैक्टीरिया और विषाणुओं से लड़ने में मदद करते हैं, जिससे मौसमी संक्रमण जैसे सर्दी खांसी से राहत मिलती है। नंबर फाइव, जायफल त्वचा पर निखार लाने और मुंहासों को कम करने में सहायक होता है। इसे पानी या दूध के साथ पेस्ट बनाकर चेहरे पर लगाने से त्वचा के दाग, धब्बे, पिगमेंटेशन और मुंहासे कम होते हैं। नंबर सिक्स, जायफल में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटी इंफ्लेमेटरी तत्व रक्त वाहिनियों को साफ करते हैं और रक्त के थक्के बनने से रोकते हैं, जिससे ब्लड प्रेशर नियंत्रित रहता है और दिल के दौरे का खतरा कम हो जाता है। नंबर सेवन, जायफल में मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण मुंह की दुर्गंध को दूर करते हैं और दांतों एवं मसूड़ों को स्वस्थ बनाए रखते हैं। इसके अलावा जायफल सांस संबंधी समस्याओं में फायदेमंद है। जायफल को गर्म पानी में मिलाकर भाप लेने से बंद नाक खुल जाती है। नंबर एट, जायफल लीवर और किडनी को डिटॉक्स करने में मदद करता है। यह शरीर से विषाक्त पदार्थों को निकालने में सहायक होता है, जिससे लीवर और किडनी के खराब होने का खतरा कम हो जाता है।
नंबर नाइन, जायफल का सेवन यौन स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में सहायक माना जाता है। इसमें मौजूद गुण यौन इच्छा को बढ़ाने और प्रदर्शन में सुधार करने में मदद करते हैं। नंबर टेन, जायफल का सेवन मधुमेह रोगियों के लिए फायदेमंद है क्योंकि यह ब्लड शुगर को नियंत्रित करने में सहायक है। इसमें पाए जाने वाले तत्व इंसुलिन की संवेदनशीलता बढ़ाते हैं, जिससे ब्लड शुगर के स्तर में सुधार होता है। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।